A very good morning students. I hope you all are doing good. So, आज जो हम लेक्चर पढ़ने जा रहे हैं वो है क्लास सेवन के ज्योग्राफी का चैप्टर वन इन्वायरमेंट। सो इस वीडियो में जो टॉपिक हम कवर करेंगे बच्चों वो है इन्वायरमेंट और टाइप्स ऑफ इन्वायरमेंट, उसके टाइप्स, ठीक है। सो, सबसे पहले what is environment? Environment है क्या? The things which is present in our surrounding is environment. जो भी चीज़ें, जितनी भी चीज़ें हमारे सराउंडिंग में, हमारे आसपास प्रेजेंट है, वो इन्वायरमेंट है। सो, अभी इसको सुन के आपके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे होंगे, तो चलिए इसको मैं आपको एक स्टोरी के थ्रू, एक एग्जांपल के थ्रू एक्सप्लेन करती हूँ, जिससे कि आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि इन्वायरमेंट क्या है और आपके जितने भी डाउट्स होंगे इस टॉपिक से रिलेटेड सारे क्लियर हो जाएंगे। सो, जो स्टोरी है वो एक स्टूडेंट की है, रवि की, ठीक है। सो, जो स्टोरी है वो ये है कि after the long vacation when Ravi started going to school again, he notice that the only playground next to his school was dug up. जब रवि अपनी बहुत सी लंबी छुट्टियों के बाद स्कूल जाता है तो वो ऑब्जर्व करता है कि जो एक प्लेग्राउंड है जिसको इस, उसके स्कूल के बगल में, वो खुदा हुआ है, वहाँ पे बहुत बड़े-बड़े गड्ढे किए गए हैं, ठीक है। सो जब वो रवि ये चीज़ें ऑब्जर्व करता है तो वो लोगों से पूछता है कि ये क्यों किया गया है। तो जो वहाँ के लोग होते हैं वो उसे बताते हैं कि यहाँ पे जो है एक बहुत बड़ी बिल्डिंग बनने वाली है जिसमें कि बहुत सारे फ्लैट्स यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे। सो ये सारी बातें सुन के Ravi was almost in tears. So ये सारी बातें सुन के रवि के आंखों में आंसू आ जाते हैं जब वो रियलाइज़ करता है कि बहुत बड़ा प्ले ग्राउंड जिसमें कि सॉफ्ट ग्रासेस थे, मैरीगोल्ड के फूल थे, बटरफ्लाइज थे, वो सब हमेशा के लिए जा चुकी हैं। वो अब ये चीज़ें दोबारा नहीं देख पाएगा क्योंकि यहाँ पे एक बिल्डिंग बनने वाली है। तो सब वो जो ये सारी चीज़ें देखता है तो उसे बहुत बुरा लगता है और, uh, he shared his feeling with his friends. तो वो अपनी फीलिंग जो है अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करता है। In the assembly the principal too sadly observe, see how our environment is changing. So principal भी, uh, असेंबली में देखती हैं, ऑब्जर्व करती हैं कि हमारा इन्वायरमेंट जो है वो कैसे चेंज हो रहा है। In the class Ravi asked his teacher what is environment. जो रवि जो है क्लास में अपनी टीचर से भी पूछता है कि इन्वायरमेंट है क्या, तो टीचर बोलती है जो भी चीज़ें आप अपनी सराउंडिंग में देख रहे हैं ये इन्वायरमेंट है। Ravi thought aloud, that means the school, building, tables, chairs in the classroom, even that open field, the road, the garbage, even my friends, all are parts of environment. तो रवि सोचता है कि जो ये, अ, बिल्डिंग सब अपने टीचर से पूछता है कि जो ये बिल्डिंग है, टेबल है, चेयर है मेरे क्लासरूम में, ये ओपन फील्ड और इवन my friends, क्या ये सारे इन्वायरमेंट का पार्ट है? तो टीचर बोलती है हाँ, बट वेट, जो कुछ ऑब्जेक्ट होते हैं वो नेचर द्वारा क्रिएट किए गए होते हैं और कुछ ऑब्जेक्ट जो होते हैं वो मैन मेड होते हैं, जो ह्यूमन बींग्स अपने नीड के अकॉर्डिंग जो है डेवलप करते हैं। तो इसी के बेसिस पे इन्वायरमेंट को जो है बच्चों दो पार्टों में भी, दो टू पार्ट्स में कैटेगराइज किया जाता है। जो पहला है वो है नेचुरल इन्वायरमेंट, ठीक है, और जो दूसरा होता है मैन मेड इन्वायरमेंट।
सो नेचुरल इन्वायरमेंट बेसिकली क्या होता है, जो नेचर के द्वारा क्रिएट किया गया होता है, जो ऑलरेडी प्रेजेंट रहता है। जैसे कि एग्जाम्पल जो है इसके वो है माउंटेन्स, रिवर, ट्रीज, एनिमल्स। ये सारे क्या है, नेचर के थ्रू प्रेजेंट किए गए हैं, ये ऑलरेडी प्रेजेंट है हमारे नेचर में। तो ये सारा क्या है, नेचुरल इन्वायरमेंट है। और जो दूसरा होता है वो है man made environment. Man made environment या फिर ह्यूमन मेड इन्वायरमेंट भी बोलते हैं हम इसको, या फिर आर्टिफिशियल इन्वायरमेंट। जो इन्वायरमेंट है ये जो ह्यूमन बींग्स है वो अपनी नीड के अकॉर्डिंग बनाते हैं, ठीक है, मतलब अपनी नीड्स को फुलफिल करने के लिए बनाते हैं, राइट। सो स्टूडेंट्स जो इसके एग्जाम्पल हैं वो है जैसे कि रोड हो गया, कार्स हो गए, क्लोथ्स हो गए, बुक्स हो गए, ये सारे जो हैं ये मैन मेड एग्जाम्पल है, ठीक है, जो मैन मेड इन्वायरमेंट है उसके एग्जाम्पल है। सो बच्चों आज की वीडियो में बस इतना ही। जो बाकी के टॉपिक्स हैं वो मैं आपको कल की वीडियो में एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है। तब तक के लिए stay home, stay safe, thank you.